पवन सिंग के कमरिया वाले गाने की पूरी टीम एक साथ लाईवाई सिवाए पवन सिंग के आपको बता दे कि पवन सिंग की फिल्म कैसे हो जाला प्यार इस फिल्म की शूटिंग इन दिनों लखनव में चल रही है सभी को पता है इसलिए पवन सिंग इन दिनों लखनव में ही है बिजी है इसलिए पवन सिंग एक साथ लाइव तो नहीं आ पाए लेकिन पवन सिंग ने बहुत दिनों पहले ही यानि कि तक्रीबन तीन दिनों पहले ही लाइव आकर अपने फैंस को धन्यवाद कह दिया था आज उनकी पूरी टीम आई और सभी फैंस को धन्यवादी लगातार तीन दिनों से भाई यूटूब के ट्रेंडिंग में बना हुआ है तो सिर्फ कमरिया हिला रही है और आपको बता दे कि एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है खेर हम आपको नया कुछ बताने वाले हैं नया ये बताने वाले हैं कि पवन सिंग जल्द ही अपने दो हिंदी एल्बम और लेके आ रहे हैं एक पार्टी सॉंग और एक रोमैंटिक सॉंग जी हाँ जिस पर काम भी शुरू हो चुका है और जल्द से जल्द वो गाना आभी ज लेकिन क्या आपको याद है कि पवन सिंग कुछ दिनों पहले दुबई गये थे दुबई के सडकों पर लोंबरगीनी कार चलाते हुए वहाँ पवन एक गाना सूट किया हुआ था जी हाँ सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है जैसे टिक टॉक चल रहा है तो भाई ये गाना जल ही रिलीज होगा और ये गाना भी हिंदी में ही है तो आप समझ सकते हैं कि पवन सिंग इस मौके का फायदा जरूर उठाएंगे जी हाँ आप ये समझ चुके होंगे कि पवन सिंग इस मौके का फायदा तो जरूर उठाएंगे क्योंकि भाई उनका कमरिया वाला सौंग जो इतना महा रिकॉर्ड बना चुका है अभी खबरों में है पवन सिंग तो इसलिए पवन सिंग जल्द ही अपना वो गाना भी रिलीस करवाना चाहते हैं इसी मौके पर तो हो सकता है कि इस हफते में आपको सब कुछ चिक टाक चल यह गाना भी देखने को मिले और हो सकता है कि उसके व्यूज भी बहुत बहतरीन हो खैर हम तो आपको यही कहेंगे अगर आप पवन सिंग के फैन है तो भाई इस वीडियो को भी उतना ही लाइक दीजिएगा जितना उनके कमरिया वाले गाने को भी दिया था लेकिन साथ ही जो रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड बनाये जा रहे हैं आपने देखा होगा भतिजवा कमोसी जो 81 मिलियन पहुच चुका है महस तीन हफतों में और साथ ही साथ एक और उनका गाना होली पे रिलीज हुआ था जो 21 मिलियन पहुच गया है दो हफते में तो भाई पवन्तो तहल का मचा रहे हैं साथ ही साथ होली में गुलाल खिसारी भी उड़ा रहे हैं भुचपुरी जगत की होट और मसाले दरगोसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना मिल्कूल न पूले